नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुष्का राय और आप देख रहे हैं Safar Aapke Saath।
जय हिंद साथियों, आप देख रहे हैं Safar Aapke Saath न्यूज। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उत्तरी दिल्ली नगर निगम के अंतर्गत आने वाले सिविल लाइन जोन के चेयरमैन नवीन त्यागी जी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए हम उनसे बात करेंगे कि सिविल लाइन जोन, अ, के चेयरमैन हैं और सिविल लाइन जोन के अंतर्गत आने वाली जो समस्याएं हैं उनका निदान करने के लिए वो क्या कर रहे हैं और प्रमुख रूप से वो क्या योजनाएं हैं जो जनता के लिए दिल्ली नगर निगम दे रही है उनके माध्यम से। अ, त्यागी जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
सर, उत्तरी दिल्ली नगर निगम पिछले कई समय से काफ़ी अभियान चलाए हुए हैं, तो सिविल लाइन जोन में जो है वो किस प्रकार के अभियान चल रहे हैं और क्या-क्या सुविधाएं जो हैं वो, अ, क्षेत्रवासियों को दी जा रही हैं नगर निगम की ओर से?
आज ये सबसे बड़ी जो ये समस्या है पोल्यूशन की है और जो ये डेंगू का जो ये जो सीजन चल रहा है, प्रकोप हो रहा है, उससे बचने के लिए जो उपाय हमारी जो निगम कर रही है वो सब चल रहे हैं। पोल्यूशन इतनी जो ये भारी मात्रा में जो पोल्यूशन हो रहा है, दिल्ली के मुख्यमंत्री kejriwal जी जो एक ड्रामा करके कि भाई हमने ये प्योरीफायर हम लगा रहे हैं, ये कर रहे हैं, जगह जगह ये रेड लाइट पे जो ना वो एक तख्ती लेके अपने जो कार्यकर्ता जो खड़े कर रखे हैं, ये एक बहुत बड़ा जो ये घोटाला है। कोई भी, कोई भी बता दे किसी गाड़ी वाले को उन्होंने जो भी ये रेड लाइट पे खड़े होते हैं, किसी को ये जागरूक किया हो, किसी को कहा हो कि भाई ये रेड लाइट हो जा तो अपनी आप गाड़ी ऑफ कर लो, उसके बाद ऑन कर लो। खाली वही मतलब इस जो रेड लाइट पे जो है खड़े होके फ़ोटो खिंचवाते हैं, फिर दो घंटे बाद वो अगली जो रे-, रे-, फिर रेड लाइट पे वही फ़ोटो खिंचवा लेते हैं। ये इनका बहुत बड़ा ये घोटाला है। और जो कनॉट प्लेस में जो लगाया था उन्होंने कि भाई ये इतने ए, मतलब करोड़ों रुपए उसमें जो इन्होंने ये वेस्ट करे, वो बंद पड़ा है। इसके अलावा भी एक बस अड्डे पे जो ये बता रहे हैं, कुछ नहीं मतलब काम, सिर्फ उन्होंने, ए, प्रदूषण के नाम पर जो भी घोटाला जो बड़े से बड़ा हो सकता है उसे कर सकते हैं। जैसे अब जमुना की जो ये सफाई का ले लो, क्या जमुना ये साफ हुई? हर साल उनका एक ही बयान होता है कि मैं आप लोगों के साथ छः महीने बाद, अ, ये जमुना माता में ये डुबकी लगाऊंगा, लेकिन आज भी आप देख लो कि ये जमुना का ये क्या हाल है। इतना अमोनिया, इतना मतलब जो गंदगी उसमें आ रही है कि उसकी ज- <coughs> उसके कारण इतना जो गंदा पानी आ रहा है, <coughs> लो, ये लोग बाग उससे भी जो ये बीमार हो रहे हैं। तो हमारी जो निगम इस प्रदूषण से ये बचने के लिए जो वृक्ष हैं, पेड़ पौधे हैं, उन सब की हम ये धुलाई करा रहे हैं क्योंकि मिट्टी बैठ जाती है उन पे, और सारा ये छिड़काव हम करा रहे हैं। और डेंगू के लिए, उसके जो बचाव के लिए जो मलेरिया, जो डेंगू, हमारी फोगिंग का कार्य है, बहुत ही जो युद्ध स्तर पर जो ये चल रहा है। एंटी लार्वा का ये दवाई जो ये छिड़कने का, वो भी बहुत ही मतलब अच्छे जो तरीके से ये चल रहा है। हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी झुग्गी सम्मान यात्रा जो निकाल रहे हैं, तो हर जगह अब तक पैंतीस या छत्तीस विधानसभा में वो जा चुकी है। सब जगह मतलब उसमें इतना मतलब वहाँ ये सुधार हुआ है सब जगह। वहाँ पर जो बेचारी ऐसी गरीब जो झुग्गियों में महिलाएं रहती हैं, उनको वो साड़ी बांटने का कार्यक्रम होता है। उज्ज्वला योजना का जो ये कार्यक्रम ये चल रहा है, अब 26 तारीख को हमारे यहाँ भी हमारे विधानसभा में झुग्गी सम्मान यात्रा का जो ये कार्यक्रम है, तो हमारे उज्ज्वला योजना के लिए जो कैंप लग रहे हैं और जो भी उसकी भी लिस्ट बना रहे हैं कि ये झुग्गियों से हम अपना उनका जो ये साड़ी बांटने का जो कार्यक्रम है, उसमें भी हम उसकी भी ये लिस्ट बना रहे हैं। तो हमारे भारतीय जनता पार्टी हमेशा से जो भी अच्छे काम, जो ये और जनता के हित के काम है, हम लगातार उसे जो फिर कर रहे हैं।
सर, एक महत्वपूर्ण पद पर हैं आप, चेयरमैन हैं, तो स्वास्थ्य से क्षेत्र में भी नगर निगम ने पिछले कई समय से अभियान चलाया हुआ है, तो वो किस तरह के अभियान हैं और क्या वो विशेष सुविधाएं हैं जो जनता को दी जा रही हैं?
जनता के स्वास्थ्य के लिए तो जो सबसे बड़ा जो मील का पत्थर हमारे प्रधानमंत्री जी, ये मोदी जी ने ये वैक्सीन का जो लगाया है, सौ करोड़ के पार होना, जो एक कह रहे थे कि ये कार्य जो ना ये पंद्रह साल में पूरा होगा, अरविंद kejriwal जो उसके प्रवक्ता जो ये कह रहे थे कि ये कार्य तो जो स्पीड से चल रहा जो पंद्रह साल में पूरा होगा, लेकिन कितने जो ये कम समय में 110 करोड़ के जो ये लगभग ये वैक्सीन जो ये लग चुकी है। और उन्हें मतलब हर जनता की, जो गरीब जो पैसे वाला तो वो पैसे से भी लगवा सकता है कहीं भी, लेकिन जो एक गरीब मिडिल क्लास जो हमारी हिंदुस्तान की जो जनता है, ख़ास तौर से ये दिल्ली की, उसके लिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने फिर इसी ये योजना के तहत ये फिर कार्य किया है। इसके अलावा हमारी जो जितनी भी डिस्पेंसरी है <coughs> वो जो लगातार कार्य कर रही हैं, अपना सारी दवाई आयुर्वेदिक की भी और जो वैसे भी ये लगातार जो ना ये बांट रहे हैं। तो हमारा निगम हिंदू राव हॉस्पिटल में हमारा और सब में, लेकिन इसमें भी ये जानबूझकर ये रोड़ा अटकाने वाला काम कर रहे हैं, क्योंकि दिल्ली सरकार से जो फंड हमारी जो ये सैलरी के लिए आता है हमारे निगम के कर्मचारियों को लिए, उसे वो लगातार रोकते हैं। इस स्वास्थ्य के मामले में भी अब हिंदू राव के जो ये कर्मचारी हैं वो हड़ताल पे हैं, क्योंकि उनकी जो ना ये चार महीने से ये सैलरी नहीं मिली। जानबूझकर जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal जी हैं, इस तरह का माहौल पैदा करते हैं कि निगम के सफाई कर्मचारी और निगम के अन्य जो ये कर्मचारी हैं, वो चाहे मलेरिया के हों या हॉस्पिटल का जो स्टाफ हो, वो मतलब हड़ताल पे चला जाए, जानबूझकर उसे ये सैलरी ये ना दे के हमारा लगभग तीस हज़ार करोड़ से ये ज़्यादा मतलब बकाया उनके जो ये पास हमारे निगम का है दिल्ली की, लेकिन वो नहीं उसको ये रिलीज कर रहे और जानबूझकर इस चीज़ में हम इतना अच्छा जो ये कार्य कर रहे हैं उसमें एक जो रुकावट ये पैदा कर रहे हैं।
सर, अगर बात किसानों की करें, पिछले कई सालों, एक, एक साल से ऊपर का समय हो गया किसानों का आंदोलन चल रहा था, जिसके बाद अभी हाल ही में माननीय प्रधानमंत्री जी ने आ, किसान जो बिल हैं वो वापस लेने का ऐलान किया सार्वजनिक रूप से, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे किसानों के विषय पर?
मैं आप लोगों को जो बताना जो मैं चाहता हूँ, हम भी किसान हैं, मेरठ में हमारी ये ज़मीन है, हम भी जो किसान हैं, छोटा भाई जो खेती करता है, ये बिल किसानों के हित के लिए थे, लेकिन कुछ जो मुट्ठी भर किसान जो विपक्ष का, हमारा जो विपक्ष है, उन्होंने इसे जो भड़का कर इस तरह का ये मुद्दा बना दिया, जानबूझकर उसे एक इतना बड़ा ये मुद्दा जो बनाने का प्रयास किया, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जी ने उस मुद्दे को बिल्कुल जो ये जड़ से जो ये ख़त्म कर दिया। अब उनका ये पता चल रहा है कि ये खाली कोई किसानों के हित की कोई बात नहीं कर रहे, ये खाली जो राजनीति कर रहे हैं। तीनों बिल जो है ये रद्द करने के बाद भी, प्रधानमंत्री जी की घोषणा के बाद भी आप लोगों ने सुना होगा कि वो कह रहे हैं कि नहीं, सिंधु, ये सिंघू बॉर्डर पर स्मारक बनाने के लिए हमें जगह दो, ये जो है मुआवजा जो दो, एमएसपी का भी है अपने आप, ये कमेटी एक बनानी है हमारी जो ये भारत सरकार ने, तो उसने उस हिसाब से काम करना है। लेकिन इनकी बहुत सी मांगे ऐसी हैं, अब बताओ गृह राज्य मंत्री को ये बर्खास्त करना कह रहे हैं कि उन्हें भी ये जेल में डालो, ये उनकी जो ये मांगों में ये, ये शामिल है। अगर मैं कह रहा हूँ कि उनके जो लड़के ने कोई अगर उससे कोई क्राइम हुआ भी है, हमारे उसमें तो कोई हुआ नहीं, लेकिन अगर हुआ भी है तो उसके जो है पिता का इसमें ये क्या मतलब जो उस चीज़ का जो है ये मतलब है। अरे उसके लिए जो कोर्ट का है, सारी पुलिस ने भी जो कार्रवाई की है, लेकिन भाई उसे गिरफ्तार करो, जेल में डालो, इस तरह की जो मांगे जो बिल्कुल जो ये ना होने वाली है उसका वो मतलब लगातार कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के चुनाव है, उत्तराखंड के चुनाव है, पंजाब के चुनाव है, उसके लिए ये राजनीति का अखाड़ा इन्होंने जो है ये बना रखा है।
हमारे साथ मौजूद है नवीन त्यागी, जो सिविल लाइन जोन के चेयरमैन हैं।